ओम स्री गनीशा नमदूस्तू एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्जिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके वित्य इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुकूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोगे लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबनित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरीन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसुलों और सिध्धानों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जाप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सलासे संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है भी अपने स्वभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रिशानिय जंद ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्रे करने से पहले उस पर अच्छी तरह से विचार आप अवश्च करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण काग जातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्यो में भी छोटी सी बात पर एक कारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गतिव विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना दे आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पत हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से शहयोग प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साती सात अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इस का प्रभाब बन रहा है धन संबंदित लेने देन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल बहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कारे छित्र में अगर किसी प्रकार का न आप के लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उम्मीद हैं दोस्तों साती सात कारे छित्र में दूसरों के हस्तोषेप से करमचारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादें तथा वैवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेशा व्यक्ति भी नौफिस में कॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साती सात आज आप किसी कारणों से कारे छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियो और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूप से सेयोग प्राप्त होगा व्यवसाइक छित्र में आपकी कारे छमता व्यकाबियत की वज़े से काम्याबी आपके द्वार खट-खट रही है इसलिए प्रते कारों को आप आज बहुती गंभीरता से ले नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी उनकी कार छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाल दोस्तों आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तों साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे अवश्य कराएं और अपनी श्रद्धानुसार कुछ दान दक्षणा भी अवश्य करें और अपनी मनीमन मनो काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्रीहरी विश्णुजी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके ज श्रीहरी विश्णुजी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्ची दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्रीहरी विश्णुज अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद